महावाक्यों में एक यही है सत्यम सिवं सुन्दरम महावाक्यों और महावाक्य का आर्थ है कि यह तीन डोर है हमारी अंदर इनर जर्नी के लिए अंदर यात्राय के लिए तीन दर्वाजे हैं और यह तीन टाइप हैं लोगों के एक सत्य के रास्ते से चलेगा निकों सत्य को खोजेगा हर चीज में एनलिसिस करेगा भूत ही खोजी प्रवत्तिका होगा और एक विक्ति शिव के रास्ते से कल्यान के रास्ते से जो कुछ उसका मारग होगा कल्यान का रहीyorum जीवन में एक एक कदाम एक एक उसका शब्द कल्यान का होगा और एक विक्ति सुन्दर के रास्ते से चलेगा कि सब सुन्दर होना चाहिए और अगर तीनों को एक साथ रखे देखेंगे तो बात एक ही है अगर सुन्दर सब होगा तो कल्यानकारी होगा और फिर वो सत्य की तरह भी होगा सब सुन्दर होगा तो सत्य कैसे होगा यह एक आज का विज्ञान उसको प्रमानित करता है बड़े रोचक धंग से विज्ञान कहता है कि जो सुन्दर दिखाई देता है हमको कहीं भी वो बहुत मैथमेटिकल है सत्य इसलिए बड़ा गड़ित जैसा होता है ज्यादा लोग जो सत्य के खोजी होते हैं कभी-कभी ड्राइ लगते हैं सुखे सत्य की बाते हैं ज्यान की बाते हैं सीकर एक्स्प्लोरर थोड़े सुखे रूखे टाइप के लगते हैं अंतर कोई नहीं है तो विज्ञान कहता है कि जहां भी संदर है वो परफेक्ट मैथमेटिक्स है अगर सागर में एक लहर भी उठके गिरती है तो उस हर लहर का एक ही धंग, एक ही डायमेटर, एक ही है पेंड में जो पतियां इतनी खुबसूरत दिखती हैं कभी उनको देखिए वैसे तो उसकी पूरी गड़ी तो बताते हैं कि कितने कहां कहां कैसे होंगी लेकिन आप पतियों का जरा कभी symmetry देखें कभी इतने गवर से पता नहीं देखी की नहीं देखी लोगोंने कि जब ब्रांच में पतियां भी निकलती है तो तीन पतियां दो पतियां पूरा symmetry जो चेहरा बहुत सुन्दर लगता है जैसे किसी बेक्ति का भी जो चेहरा बहुत सुन्दर दिखाई दे mathematically वो बिल्कुल proportionate होता है उसकी गड़ित होती ही पूरी हर चीज की गड़ित mathematics है तो जो mathematically perfect है वो सुन्दर है और जो mathematically perfect है वो कल्यानकारी भी है अगर nuclear energy भी mathematically तो उससे हम कितना कल्यान कर सकते है अगर चाहें तो कल्यानकारी है तो वस्तुते ये तीन टाइप है personality के तीन टाइप है कुछ लोग एक टाइप से चलना prefer करेंगे कुछ लोग एक टाइप से तो भारत में उनको तीनों को एक साथ मिला कर रख दिया सत्यम शिवम सुन्दरम जो रास्ता पकड़ना हो चलो जो भी रास्ता ठीक लगे उस रास्ते से चलो लेकिन चलो ये चीज़।